नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है गुरुकुल शारदा संस्कृत पाठ्यपुस्तक Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 13 का पार्ट 2। पार्ट 1 ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड है, लिंक आपको मिलेगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपकी पूरी की पूरी बुक की प्लेलिस्ट का। अब आपका एक ही चैप्टर बचता है, वो भी जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। ईश्वरस्य महत्ता, ईश्वर की महत्ता के बारे में हम आधा पढ़ चुके हैं, आधा आज पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए तेनालीराम की पत्नी ने राजा के प्रश्नों का उत्तर किस प्रकार दिया सुनते हैं। नृपस्य आदेशानुसारम सेविका तस्यै दीपकम अयच्छत। राजा के आदेश के अनुसार सेविका ने उसे दीपक दिया। सा दीपकम प्रज्वाल्य, उसने दीपक जलाकर नृपम अपृच्छत, राजा से पूछा, अस्य प्रकाशाय, इसके प्रकाश में कम पश्यति कुत्र च पश्यति, इसके प्रकाश, इसका जो प्रकाश है किसको दिखाई देता है और कहां दिखाई देता है। राजा उत्तरत, राजा ने उत्तर दिया, अस्य प्रकाश है, इसका प्रकाश सर्वान पश्यति, सभी देखते हैं, और सर्वत्र च पश्यति, और सब जगह देखते हैं। इति श्रुत्वा, यह सुनकर, सा अवदत, वह बोली, तथैव ईश्वर है, इसी प्रकार ईश्वर अपि भी सर्वान पश्यति, सभी को देखते हैं, सर्वत्र च पश्यति, और सब जगह देखते हैं। अस्माकम, हमारे, प्रत्येकम कार्यम, हर एक कार्य को, अपि पश्यति, भी देखते हैं, सततम यानी कि निरंतर, जो काम हम लगातार करते हैं, ठीक है, सततम परिश्रमी, निरंतर परिश्रमी, परोपकारी यनेशु यानी कि परोपकारी लोगों में या लोगों पर, तस्य उनकी विशेष कृपा भवती, विशेष कृपा होती है, मतलब जो मेहनती लोग होते हैं उन पर भगवान की अनोखी कृपा रहती है। एतत् त्वद्वितीयस्य प्रश्नस्य उत्तरमस्ति, यही आपके दूसरे प्रश्न का उत्तर है, ठीक है। तदा राजा, तब राजा ने तृतीयस्य प्रश्नस्य उत्तरम अपृच्छत, तीसरे प्रश्न का उत्तर पूछा। प्रश्नम श्रुत्वा, प्रश्न सुनकर, सा अवदत, वह बोली, हे राजन, हे राजन, अधुना अहम, अब मैं, त्व गुरु अस्मि, तुम्हारी गुरु हूं, यतः अहम, क्योंकि मैं, त्व शंकानाम समाधानम करोमि, क्योंकि मैंने तुम्हारी शंका का समाधान किया है, अतः इसलिए भवान स्व आसनम, आप अपना आसन, मयम यशत, मुझे दीजिए, किंचित च कालांतरणार्थ भवान मम स्थाने तिष्ठत, कुछ समय मेरे स्थान पर आप बैठिए।
अतः से दोबारा पढ़ रही हूं, अतः मतलब इसलिए, भवान मतलब आप, स्व आसनम अपना आसन, मयम यशत मुझे दीजिए, किंचित च और, च का मतलब और, किंचित मतलब कालांतरनार्थम, कालांतरा मतलब समय, और कुछ समय, भवान आप, मम स्थाने मेरा कुछ समय तक, मतलब कुछ समय आप मेरे स्थान पर बैठो। ओके, इति श्रुत्वा यह सुनकर नृप राजा ने स्व आसनम अपना आसन तस्यै अयशत उसे दे दिया, स्वयं च और स्वयं तस्या स्थाने अदय अतिष्ठत उसके स्थान पर नीचे बैठ गए। ओके, क्लियर यहां तक आपको? फिर से पढ़ देती हूँ पूरा पैराग्राफ। तब राजा ने तीसरे प्रश्न का उत्तर पूछा। प्रश्न सुनकर वह बोली, हे राजन, अब मैं तुम्हारी गुरु हूं, क्योंकि मैंने क्या किया है, क्योंकि मैंने आपके जो भी प्रश्न थे मतलब उनके दिमाग में चल रहे थे, क्योंकि मैंने तुम्हारी शंका का समाधान किया है, इसलिए आप अपना आसन मुझे दीजिए और कुछ समय आप मेरे स्थान पर बैठिए। ये सुनकर राजा ने अपना आसन उसे दिया और स्वयं उसके स्थान पर नीचे बैठ गए। सा महिला यानी कि वह महिला नृपस्य राजा के आसनम उपविश्य आसन पर बैठकर अवदत बोली, ईश्वर इत्थमेव करोति, ईश्वर ऐसा ही करता है, यत की यथा स सामान्यम नागरिकम नृपम कर्तुम शक्नोति, जैसे वह सामान्य नागरिक को राजा बना सकता है, तथैव च उसी प्रकार या वैसे ही नृपम सामान्यम नागरिकम कर्तुम शक्नोति, राजा को सामान्य नागरिक भी बना सकता है। अतः इसलिए ईश्वर असंभवम संभवम करोति, असंभव को संभव करता है, संभवम च असंभवम करोति और संभव को असंभव करता है। अतः कथ्यते, अतः कहा जाता है, ना देवात परम बलम, मतलब ईश्वर से बड़ी कोई शक्ति नहीं। एतत्व तृतीयस्य प्रश्नस्य उत्तरमस्ति, यही तुम्हारे तीसरे प्रश्न का उत्तर है। तो इस प्रकार तेनालीराम की पत्नी ने राजा के तीनों प्रश्नों का उत्तर बड़ी चतुरता के साथ उन्हें समझाते हुए दे दिया। इति उक्तवा, ऐसा कहकर सा स्वस्थाने, वह अपने स्थान पर आगत्य मतलब आकर अंजलिम बदवा हाथ जोड़कर अतिष्ठत बैठी। एतत् श्रुत्वा यह सुनकर नृपम प्रसन्नाम भूतवा, राजा प्रसन्न होकर स्वासनाद उत्थाय अपने आसन से उठकर तस्यै पुरस्कार पुरस्कार रूपेण उसे पुरस्कार के रूप में स्वर्ण मुद्रा दत्वा स्वर्ण मुद्राएं देकर तस्या प्रशंसामपि अकरोत्, उसकी प्रशंसा भी करने लगे। अतः सत्य मुक्तम, अतः सत्य ही कहा है, ईश्वर सर्वत्र अस्ति, ईश्वर सब जगह है, ईश्वरे च सदा विश्वासो कर्तव्य, और हमेशा ईश्वर में विश्वास करना चाहिए। ईश्वर यत करोति शोभनम करोति, ईश्वर जो करता है अच्छा करता है।
तो ईश्वर जो करता है अच्छा ही करता है। चलिए आइए एक्सरसाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन तो आपको पार्ट वन में मिल ही चुका है। पार्ट टू में पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। जैसे पहला प्रश्न है आपके सामने, नृप कृष्णदेव राय कीदृश शासक आसीत्? तो राजा कृष्णदेव राय कैसे शासक थे? तो आपको पता है दयालु थे, विनम्र थे, प्रकृति प्रेमी थे, है ना, वही लिखेंगे आप। आगे रिटर्न में आंसर भी मिलेंगे आपको। नृप कथम व्याकुलो अभवत, राजा कैसे व्याकुल हो गया? मन में तीन प्रश्न आए थे, उसी की चिंता में वो व्याकुल हो गए थे। ईश्वर कुत्र अस्ति, ईश्वर कहाँ है? तो ईश्वर तो सब जगह है। राजा के प्रश्नों का उत्तर किसने दिया? तेनालीराम की विदुषी पत्नी ने। ईश्वर क्या कर सकते हैं? तो ईश्वर सामान्य नागरिक को राजा बना सकते हैं और राजा को सामान्य नागरिक कर सकते हैं। रेखांकित शब्दों के आधार पर प्रश्न निर्माण करना है। राजा के मन में तीन प्रश्न थे, तो राजा के मन में कितने प्रश्न थे? कति, ठीक है, कति लिख देंगे त्रै की जगह हम। अहम त्व प्रश्नानाम उत्तराणि दास्यामि, मैं तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर दूंगा। तो आंसर क्या होगा, क्वेश्चन क्या बनेगा? मैं तुम्हारे किसका उत्तर दूंगा? केशाम, मैं तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर दूंगा, केशाम। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, स नृपम अकथयत, उसने राजा से कहा, तो आंसर हो गया कि स कम अकथयत, उसने किससे कहा। ओके, उसके बाद तेनालीराम अति विद्वान पुरुष थे, तेनालीराम कैसे पुरुष थे, कीदृश है। ओके, घर आकर वह व्याकुल हो गया, यानी कि घर आकर, घर आकर क्वेश्चन बन गया कहां आकर, कुत्र, कुत्र आगत्य। ठीक है, उसके बाद है कर्ता पद को क्रियापद से मैच कीजिए। तो राजा कैसे थे? दयालु थे, तो नृपै दयालु आसीत, राजा को दयालु से मैच कर देंगे। तेनालीराम कैसे थे? विद्वान पुरुष थे, तो विद्वान पुरुष है आसीत। ईश्वर सब जगह है, तो लास्ट में मिला देंगे ईश्वर है सर्वत्र आसीत। तेनालीराम की पत्नी सबसे पहले से मिला देंगे विदुषी आसीत। दूध में मक्खन होता है, नवनीतम भवती। ओके, नेक्स्ट, अब आपको शब्द रूप है, मूल शब्द, विभक्ति, वचन और लिंग बताना है। चिंताया है, लताया वर्ड आपने याद, लता की विभक्ति याद की होगी आपने। ये सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इस पेज पे दे दिए गए हैं बच्चों, आप इन्हें देख सकते हैं। कुछ ना समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हैं। बाकी आप ध्यानपूर्वक नोट कीजिएगा अपनी कॉपी पर, गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। कोई और भी नई डिमांड हो आपकी तो आप प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आपके स्कूल में कौन सी हिंदी की बुक चल रही है जो मेरे चैनल पर नहीं है वो भी आप बता सकते हैं। और अगर आप पावनी हिंदी पाठ्यपुस्तक वाले बच्चे हैं तो आपका चैप्टर भी जल्दी ही अपलोड कर दिया जाएगा।
उसके बाद आपकी एक्सरसाइज में अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है शब्द रूप से रिलेटेड। मूल शब्द बताना है, विभक्ति बतानी है, वचन बताना है, लिंग बताना है, इस प्रकार। तो पहला शब्द उसमें चिंताया है। चिंताया मतलब लता की विभक्ति स्त्रीलिंग की तरह चलेगा, तो जिसमें लताया जब लिखते हैं तो लता मूल शब्द होता है, यहाँ पर चिंता मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति है, एक वचन है, स्त्रीलिंग है। उसी प्रकार प्रश्न आपका मूल शब्द है, प्रथमा विभक्ति बहुवचन है और पुल्लिंग है। इस प्रकार सारे शब्दों का दे दिया गया है। उसी प्रकार आपको अस्ति धातु मूल धातु बतानी है, अस्की है, लट लकार है, प्रथम पुरुष है, एक वचन है। पश्यति में दृश्य धातु, लट लकार, प्रथम पुरुष, एक वचन, और बाकी सारी धातुओं के भी उत्तर आपको इसी प्रकार दे दिए गए हैं। तो I hope ये चैप्टर आपको अच्छे से बच्चों समझ में आ गया होगा। बाकी चैप्टर्स भी आप प्लेलिस्ट ओपन करके देख सकते हैं, कोई भी चैप्टर समझना चाहें समझ सकते हैं। रिटर्न अनुवाद भी आपको मिलेगा इसके अंदर। कोई और आपकी डिमांड हो तो आप बता सकते हैं। बाकी जल्दी ही आपके बचे हुए चैप्टर अपलोड कर दिए जाएंगे। मेरे ख्याल से एक ही चैप्टर बचता है आपका 14 संख्यावाची शब्द, वो भी मैं जल्दी ही अपलोड कर दूंगी, और अगर दो भी होंगे तब भी अपलोड जरूर करेंगे, ठीक है। 14 चैप्टर है आपका संख्यावाची शब्द, जल्दी ही आपको मिल जाएगा। तब तक पढ़िए मन लगाकर, अच्छे से अपने एग्जाम दीजिए। और कोई भी मिस्टेक आपको लग रहा है कि रिटर्न में ऐसा नहीं है तो आप वीडियो को ध्यान से सुन सकते हैं, ओके। कई बार रिटर्न में मिस्टेक हो सकती है, तो आप क्या कर सकते हैं, फटाफट से जाके वीडियो को ध्यानपूर्वक वर्ड टू वर्ड सुनिए, तो आपको पता चलेगा कि हाँ मैम ने वहां पर सही बोला है, यहाँ लिखने में मिस्टेक हो गई है, ओके। हम बोलकर टाइप करते हैं ना, तो वो फटाफट बोलने में कुछ मिस्टेक हो जाती है। तो आपका अनुवाद भी मिल गया, एक्सरसाइज भी मिल गई, तो पूरा चैप्टर कंप्लीट है आपका। तो पार्ट 1 और पार्ट 2 को पढ़िए, समझिए, कोई दिक्कत हो तो पूछ लीजिए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, बाकी कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। क्लास 9th में आते ही 9th और 10th की प्लेलिस्ट का लिंक हिंदी क्लास 9 और 10 कोर्स ए अगर आपके स्कूल में चल रहा है, जहां पर क्षितिज और कृति का बुक होती है, अगर वो बुक्स आपको लगी अगले साल तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा, क्योंकि हर तरह का सैंपल पेपर, हर तरह का राइटिंग स्किल, हर तरह की ग्रामर और हर तरह की ग्रामर की रिवीजन की वर्कशीट आपको इसी चैनल पर मिलेगी। तो जुड़े रहिए, बने रहिए Hindi Learning by Ashima Mahajan channel के साथ। आप देखते रहिए ये आपके अनुवाद को, और अपनी कॉपी पर नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप, जैसा कि आप लेते ही होंगे, कोई नई बात नहीं है।
तो अगले पैराग्राफ का उत्तर यानी कि रिटर्न अनुवाद ये रहा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जुड़े रहिए, बस यही कहूंगी मैं आपसे। आपकी शंकाओं का सारा समाधान करने की कोशिश करती रहूंगी। आपका चैप्टर यहीं पर होता है finish. Last paragraph. Okay students, take care, good bye.